सो नमस्ते दोस्तों स्वागत आपका और एक दमागदार वीडियो में और यहाँ पे आज हमारे पास बोट वेव प्रो 47 स्मार्ट वाच इसका जो लॉंच प्राइस वो है 2899 रूपीज और यहाँ पे जो एक यूनिक फीचर है वो है लाइव क्रिकेट स्कोर एंड वन मोर थि के लिए हमरे चराल को सब्सक्राइब किजिए और नोटिज आके बेल आइकन को प्रेस करना मत बूले सो प्रजाए ही यार वेल्कम पोर चनल एटेग एंड लेस टाल दिस वीडियो तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे मिल जाता है पैकिंग में वेव प्रो 47 लाइव क्रिकेट स्कोर 30 मिट्स फास्ट चार्जिंग मेडी इंडिया बाई इंडियन ब्रांड पीछे यहाँ पे आपको मेजर स्पेसिफिकेशन 1.69 इंच का एचर डिस्प्रे मिलता है हाट रेट एंड ब्लड ऑक्सिजन लेवल मिल जाता है यहाँ पे आपको वेलनेस क्रू एंड फिटनेस बड़िस का सपोर्ट मिलता है कस्टम रन प्लान अगर आप यहाँ पे आउट्डोर रनिंग करते हो तो यह काफी मज़ेदा रहने वाला है क्लाउड एंड कस्टम वाच फेस कॉल टेक्स एंड सोशिल मीडिया नॉटिफिकेशन मल्टिपल स्पोर्स मूड एंड आईटी 67 डस्ट एंड स्वेट रेजिस्टन्स भी यहाँ पे मिल जाता है तो यहाँ पे इसे कर देते हैं ओपन तो कर कर देते हैं उसको स्मार्ट वाच जो है उपर से गायब हो गई है यहाँ पर नीचे चले गई है तो यहाँ पर हमें मिल जाता है स्मार्ट वाच यहाँ पर है यूएसबी एन मेगनेटिक चार्जिंग केबल और यहाँ पर काफी सारे जो डॉक्यूमेंट्स विथ बूट हेड वो भी यहाँ यहां पर आपको मिल जाते हैं तो आपको इतना मिल जातेगा फ्रम दी अन बॉक्सिंग सब्सक्राइब करें यहाँ पर हमारे पास गईच्ट वेउप प्रो प्रोसिज कर देते हैं तुए यहाँ पर होडन प्रेस करके रखते हैं तो बूट का लोगों दीरे दीरे बलक की तरह यहां पर जल रहा है काफी amazing animation लगा मुझे यहां पर और यह है हमारा home screen तो कुछ इस तरीके से हमें यह मिल जाता है तो अगर बात करें यहां पर look के इसाब से तो कुछ इस तरीके से आपको यहां पर काफी huge 1.69 inch की HD display जो है वो मिल जाती है जो brightness है इसका वो है 500 nits जो मुझे एकदम ही सही लगा indoor condition या तो फिर outdoor condition में आपको यहां पर कोई भी problem नहीं होगा और हाँ आप यहां पर easily जो brightness है उसको यहां पर switch कर सकते हो जो मुझे काफी मज़दा लगा यहां पर सो यहां पर एक side में आपको एक power button मिलता है जहां से आप menu जो है उसको भी access कर सकते हो पीछे यहां पर आपको charging dots, heart rate sensor, SPO2 sensor जो है वो मिल जाता है और यहां पर पीछे boat का logo भी मिल जाता है अगर बात करें यहां पर straps को लेके तो straps की quality मुझे काफी ही super लगी थोड़े अलग type के यहां पर straps मिलते हैं, silicone straps है लेकिन जो उपर का engraving है थोड़ा सा design जो है emboss वाला वो मुझे एकदम ही सही और unique लगा and of course आप इसे यहां पर quickly change कर सकते हो यह भी एकदम सही लगा so price के इसाब से यहां पर जो smart watch है वो मुझे एकदम ही सही लगा बात करें यहां पर look के इसाब से तो कुछ ऐसा दिखेगा जब आप इसे wear करोगे on your hand and एकदम ही comfortable है यहां पर और raise to wake function by एकदम ही जबरजस्त है जो speed है raise to wake की मुझे यहां पर काफी पसंद है काफी quick है काफी fast है बाकी सारी जो smart watch रहती है उसके comparison में मुझे यह एकदम ही सही लगा wow so first time यहां पर mobile के साथ connect करने के लिए आपको यहां पर boat crest app जो है उसको यहां पर install करना है आपके mobile में और next करना है यहां पर choose करना है wave pro और यह देखे एकदम ही fast यहां पर इसका response है तो यहां पर हम कर देता है इसको pair तो यह हो गया pair wow एकदम ही fast यहां पर मुझे लगा और जैसे यहां पर check कर सकते हो time जो है वो भी यहां पर change हो गया है So, यहाँ पर pairing process एकदम ही easy है आपको यहाँ पर आपका जो basic goal है, information है वो यहाँ पर app के अंदर provide करना रहेगा So, कुछ इस तरीके से home screen आपको यहाँ पर मिल जाता है यहाँ पर जाता है setting के अंदर जहाँ पर आपको काफी सारे features जो है वो मिल जाएंगे दूसरा यहाँ पर कोई भी एक select कर लेते हैं जैसे के यह वाला हम यहाँ पर करते है So, यहाँ पर जाना है select करना है and apply करना है So, यहाँ पर यह update हो रहा है और updating process मुझे यहाँ पर काफी fast लगा Compared to other smartwatch यह काफी fast यहाँ पर transmit करता है watch faces को और जो app का UI है वो काफी user friendly है और एकदम ही easy है इसे यहाँ पर use करना है So, हम यहाँ पर जो watch face है वो transfer कर रहे है Almost मेरे ख्याल से 10-12 seconds में यहाँ पर watch face जो है वो transfer हो गया So, इसके लाब यहाँ पर आपको मिल जाता है sedentary reminders, alarm, notification, auto heart rate tracker and google film तो यह है watch pro features जहाँ से आप इसे थोड़े बहुत change कर सकते हो About your device, home जो है वहाँ पर आपको heart rate, temperature, SPO2, sleep monitoring वो सब यहाँ पर data जो है वो मिल जाएगा activity के अंदर अगर आपने यहाँ पर कोई perform किया होगा तो वो भी मिल जाएगा So, जो एप का UI है काफी user friendly है यहाँ पर So, home screen के उपर यहाँ पर hold and press करते हो तो आप यहाँ पर जो watch face है इसको यहाँ पर easily switch कर सकते हो जो मुझे एकदमी सही लगा यहाँ पर आप cloud watch face जो है उसको भी यहाँ पर install कर सकते हो और जैसे हमने यहाँ पर आगे देखा आपको यहाँ पर काफी सारे जो watch faces है cloud watch face, custom watch face तो वो सभी का यहाँ पर जो support है वो मिल जाता है So, यहाँ पर आपको call and notification जो है वो मिल जाता है अगर आपको यहाँ पर call आता है तो caller का नाम जो है वो आ जाएगा और यहाँ पर आप इसे cut कर सकते हो या तो फिर इसे silent भी कर सकते हो जो मुझे एकदम ही सही वाला feature लगा One more thing यहाँ पर आपको easily accessible जो notification है वो भी यहाँ पर मिलते है So, यहाँ पर अगर आप swipe करोगे right side तो आपको यहाँ पर जो notification है वो यहाँ पर दिख जाएगा आप इसे access कर सकते हो या तो फिर यहाँ पर delete भी कर सकते हो So, काफी यहाँ पर awesome है और जो response time है वो भी काफी awesome है अगर बात करें यहाँ पर waterproof rating को लेके तो IP67 waterproof rating मिलता है That means यहाँ पर आप इसे up to 30 minutes तक 1 meter underwater यहाँ पर use कर सकते हो यानि यह हलके फुल की बारिस के अंदर sweat resistance, gym के अंदर आपको कोई भी दिक्कत नहीं करने वाला है लेकिन अगर आप इसे यहाँ पर use करोगे swing pull के अंदर तो maybe यह damage हो सकता है So, अब बात करते हैं यहाँ पर health related तो यहाँ पर आपको heart rate sensor जो मिल जाता है चेक करते हैं यहाँ पर कैसा accuracy है क्या यह on the air measure करता है या नहीं करता है So, अभी तो sensor यहाँ पर automatically turn off है और यह देखें यहाँ पर आ गया है measure again So, मुझे यहाँ पर काफी अच्छा यहाँ पर accurate लगा यह क्योंकि यह on the air जो है वो यहाँ पर measure करता है watch not ready ऐसा भी यहाँ पर आ जाता है यहाँ पर आप heart rate SPO2 and one more thing यहाँ पर आप temperature जो है उसको भी यहाँ पर measure कर सकते हो यहाँ पर आपको breathe mode तो मिली जाता है यानि completely जो package है जिसके अंदर आपको सारा health data जो है वो मिल जाएगा और वो भी काफी accurate वाला अगर बात करें यहाँ पर sports मुड़ू के लेके तो यहाँ पर आपको activities के अंदर काफी सारी multiple activities मिल जाती है walking, treadmill, running, badminton, football, basketball, tennis, yoga, dancing, indoor cycling, cricket, boxing, karate, table tennis and pilots वाउ, so यहाँ पर काफी easy है इसे use करना जैसे के हम यहाँ पर walking यहाँ पर use करते है so 3, 2 and 1, so यहाँ पर यह डिटेक्ट कर रहा है पीछे जो heart rate sensor है वो भी यहाँ पर start हो गया जो मुझे एकदम ही सही लगा अगर जाते है तो यहाँ पर आपको music player का access दो है वो भी quickly मिल जाएगा और यहाँ पर कितना step यहाँ पर आपने walk किया है calories कितना burn किया है वो summary के अंदर भी दिखाएगा सो काफी अच्छे वाला यहाँ पर आपको multiple sports mode मिल जाता है अगर बात करें यहाँ पर UI और animation को लेके तो यहाँ पर एकदम ही smooth यहाँ पर UI है जो आप बोलते हो एकदम मक्षन वाला तो यहाँ पर ऐसा आपको UI and animation का experience मिल जाता है यहाँ पर आपको मिल जाएगा जो shortcut है दिसके अंदर do not disturb यहाँ पर और एक एकदम ही अच्छे वाला फीचर है जो है screen of time जो है up to 5 minutes यानि 5 minutes तक यहाँ पर आपकी जो screen है वो यहाँ पर on रहेगी यानि आप बोल सकते हो एक जो experience है continuous यानि कि always on display का वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा लेकिन 5 minutes के बाद यह turn off हो जाएगा यहाँ पर आपको find my device जो है वो मिल जाता है alarm यहाँ से आप brightness को plus minus कर सकते हो one more thing यहाँ से आप quickly जो setting है उसको भी access कर सकते हो so swipe up से यहाँ पर आपको sports score जो है मिल जाएगी अगर यहाँ पर कोई match हो रहा है तब यह मिलेगा इसके अलवाए यहाँ पर अगर आप swipe जाते हो right left तो यहाँ पर आपको notification मिल जाएगा steps counter, heart rate, यहाँ पर spo2, then again आप यहाँ पर temperature जो है उसको भी measure कर सकते हो sleep monitoring, music अगर यहाँ पर आप control करना चाहो तो वो भी हो जाएगा so menu जो एक काफी easy है, काफी useful है और काफी यहाँ पर smooth है यहाँ पर home button को press करते हैं तो main menu open होता है जिसके अंदर यहाँ पर आपको activity, activity records, heart rate, spo2, sleep, temperature, breathe, notification, stopwatch, timer, alarm system, flashlight, camera control, music control, calculator भी मिलता है जो मुझे एकदम ही सही लगा, steps then again game, so यहाँ पर game मिलता है याँ आप यहाँ पर मेरे खाल से यह segment के अंदर game यहाँ के प्रोसेसर जो इसका वो काफी heavy है और काफी अच्छी तरीके से यह work करेगा find my device setting, setting के अंदर यहाँ पर आपको display के अंदर watch face selection का जो setting के वो मिलता है और यहाँ पर advance में जैसे मैंने आगे बताए एक है आपका normal display जिसके अंदर 20 second के बाद यहाँ पर display turn off हो जाएगा और second जो है वो screen on up to five minute तो आप यहाँ पर always on डिसने का जो मज़ा है वो भी यहाँ पर ले सकते हो vibration के अंदर यहाँ पर आपको तीन मोर मिलते है strong, soft या तो फिर none यहाँ पर आप डून डिस्टब जो है उसको भी यहाँ पर आपके हिसाप से set कर सकते हो system के अंदर यहाँ पर आपको मिलते है restart power of factory reset application कॉंसर डाउनलोग करना उसका qr code मिल जाएगा and about के अंदर यहाँ पर मिल जाएगा watch का name so menu जो है काफी easy है काफी useful है और काफी यहाँ यहाँ पर lag free animation वाला आपको मिल जाता है live cricket score का यहाँ पर आपको updates मिलता है और यहाँ पर आपको quick charge भी मिल जाता है बाकी सारे features जैसे की hard rate है spo2 cloud custom watch face तो वो सारे यहाँ पर आपको मिलते ही है लेकिन यहाँ पर जो budget है price है काफी attractive है 2899 रूपीज और इसका जो purchase link है वो भी मिल जाएगा आपको video description में नीचे आज की video बस इतना ही thanks for watching have a nice day